तो बच्चों स्वागत आप सभी का आपके अपने युडूब चैनल अग्जाम फिल टूए में तो गाइस लेकर आपके लिए कक्सा 11 में इंगलिस फर्स्ट लेंग्विज का अग्जाम जिहां दोस्तों देश सकते हैं कक्सा 11 इंगलिस का अग्जाम और यहां पर आपके जो टोटल माक्स है वो 50 होने वाले हैं जिहां सबसे वहले 25 माक्स का जो पार्ट A होने वाला है और 25 माक्स का पार्ट B होने वाला है तो दोस्तों टाइम आपको होने वाला है टू और यहां पर देश सकते हैं इंगलिस का अग्जाम जिहां दोस्तों यहां पर सबसे पहले सेक् तो यहां पर answer the following question in four to five sentence each ठीक है दो माक्स वाले question यहां पर आपके आज चुकी है दो question ठीक है और यहां पर one mark वाले question जो यहां पर आपको सभी के screen shoot लेते जाना है और सभी को note down कर लेना है और इसका solution भी आपको जल्दी प्रवाइड किया जाएगा और ऐसे ही आपको सभी exam दिये जाएंगे हमारे चैनल पर चैनल को जुरू सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बैल आइकन को प्रेस कर लें और अपन आने जा रहा हूं एक ऐसी आपके बारे में जो ज़्यादा popular हो रही है चाहे कोई question हो कोई doubt हो या कोई concept ना समझाए बोड्स हो या फिर जेई नीट पड़ाई में कोई भी दिक्कत आ रही हो तो उसका solution है फिलो एप अपने doubt को किसी भी वक्त सोलब करें in these three steps सबसे पहले इ नहां पर अपना मुबाइल नमबर डाल कर साइन अप करें अपने question का picture लें या फिर उसे टाइप करें और फिर submit करें और फिलो आपको विदिन 60 सेकंड में इंडिया के top most expert से live call पर connect कर देगा तो दोस्तों आप दे सकते हैं यह connect हो रहा है आपकी question में आपना कहना चाहते हैं कि बल्ब की power कितनी है अगर बल्ब जो है वो 220 वोल्टेज पर operate हो रहा है इस बैटरी का जो वोल्टेज है वो आपको given है 220 तो यह आपको simple relation हो गया यहां पर अब अगर को आपको और डाउट है तो बताईए यहां पर पार्ट भी आचुका है यह वी 25 marks का होने वाला है तो टोटल आपका 50 marks का exam होने वाला है तो यहां पर आप दे सकते हो section A में यहां पर true false आपको पूछे गई है और यहां पर nearest word यानि की word meaning का हो सकते है इसके मतलब nearest word क्या होगा तो यहां पर भी आपको सबी question दिये गए है जीहां दोस्तो इनको भी आपको no down कर लेना है और यह अगर आप माने तो grammar portion यहां पर आपका आचुका है तो जीहां दोस्तो यह आपका grammar portion होने वाला है तो शबी को आपको no down कर लेना है और यहां पर देख सकते हैं, आइरवेदिक provides a real solution to our health problem, तो यहां पर आपको MCQ type दिया गया है, और यहां पर फिर से आपको जो यह पैसेज है वो आज चुका है, अंसेंज पैसेज, तो इसका भी आपको solution कर लेना है, और इसको no down कर लेना है, तो आज किस वीडियो में फिलाल इतना ही, तो मिलते हैं इसके solution के साथ, जी हां दोस्तों, आपको solution भी जल्द ही provide करवाया जाएगा हमारे इस channel पर, तो यहां तक था आपका जो exam, तो अगर आपको कोई और exam चाहिए, तो आप comment down कर सकते हैं, तो चलिए आज किस वीडियो में इतना ही मिलते हैं, next वीडियो म कर दो हैं, आपक हैं, तो आपको सकते हैं, तो यहां वीडियो में और exam के सकते हैं, तो आपको यहां जापको की जल्द